हेलो फ्रेंग्स स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उप्चार नुसके में हम उप्चार नुसके चैनल में रोजाना एक लेटिस्ट वीडियो अप्लोड करते हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप उप्चार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सा अधात भविशे के बारे में जाना जा सकता है यही नहीं बलकि व्यक्ति के नाम के पहले अक्षर से व्यक्ति के स्वभाव के बारे में भी अनुमान लगाया जाता है आज हम आपको एलक्षर से शुरू होने वाले नाम वाले लोगों के स्वभाव और साल 2023 में एलसे नाम वा आले लोगों के स्भाव के बारे में ऐलक्षर से नामवाले लोगång creators सोचने वाले और जीवन में किसी बड़ी चीज का लावरश नहीं रखने वाले होते हैं हाला कि यह भत हुब्सेल सभाव के भी होते हैं इसलिए इन्हें intelligent कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा खुद की खुशी से पहले दूसरों की खुशी का ख्याल रखना इनकी सबसे बड़ी खुबी है छोटी छोटी चीजों में ये लोग खुशियां ढून ही लेते हैं प्यार के मामले में भी ये बहुत लगी होते हैं इन्हें खुब प्यार करने वाला पार्टनर मिलता है अब बात करते हैं एलसे नाम वाले लोगों की सिक्षा के बारे में राशी पल अनुसार इस पूरे वर्ष चात्रों को अनुकूल परिणाम मिलने की संभावना है वर्ष की सुरुआत में भले ही आपको मिश्रत परिणाम मिलेंगे लेकिन साल जाते जाते आपको सिक्षा में बहतर इन परजणाम दे कर जाएगा इस समय आपकी बुद्धी का तीवर विकास होगा जिससे आपको आने वाली परिख्षा में सफलता मिलेगी आपकी पूरु में की गई मेहणत का भरपूरी फल भी इस वर्स आपको मिलेगा प्रतियोगी परिक्षा की तेयारी कर रहा है छात्रो को जब बर्दिस्क कामियाभी मिल सकती है साथ ही इस समय आपको सिक्षा के छेतर में सुब समाचार प्राप्त होने के योग है उच्छ सिक्षा की तेहारी कर रहे, विद्यार्थियों के लिए भी वर्ष परिक्षा में अच्छे अंकों की प्राप्ति का होगा अब बात करते हैं एलसे नाम वाले लोगों की नौकरी व्यवसाई के बारे में राशिपल अनुसर आपके लिए आने वाला साल नौकरी व्यवसाई के लिहाज से शुब है इस वर्ष आप अपने नौकरी व्यवसाई में खुब महनत करेंगे और सफलता के और अग्रिसर होंगे बिजनस करने वाले जातकों को भी अपने द्वारा किये गए प्रियासों में सफलता मिलेगी जिससे आपका आने वाला भवी से सुखमय होगा ऐसे जातक जो काफी समय से जॉब सर्च कर रहे हैं उन्हें भी अपने प्रियासों में जल्दी सफलता मिल सकती है अपना व्यवसाय करने की सोच रही जातकों के लिए भी साल उत्तम है हालकि एक बात का खास ख्याल रखें किसी भी फैसले पर पहुँचने से पहले किसी बड़े वजानकार की राये अवस्ते ले लें मिलाकर साल आपके करियर और नौकरी के लिए काफी अच्छा रहेगा आप बात करते हैं एल से नाम वाले लोगों के प्रेम विवा के बारे में राशी पल अनुसार प्रेम और विवाहिक मामलों में साल मिले जुले परिणाम लेकर आएगा कुछ प्रेमी जोड़ों को प्रेम दिवा की सौगात मिलने की संभावना है तो वही कुछ ऐसे जातक जो अरेंच मैरेज के लिए इंतजार कर रहे थे उनकी शादी के योग है ये साल आपके रिष्टे के लिए उतार चड़ाव भरा हुने के बावजूद भी प्रेम जीवन के बहतर जाने की उमीद है पार्टनर्स के सायोग और सामन जसे से प्रेम संभनों में मधूरता बनी रहेगी लवर्स एक दूसरे को समझने का बहतर प्यास करेंगे और एक द धार्मी किस्तल की आत्रा पर जाने के योग हैं चाहे हाला जो भी हो परिवार के सदस्यों के साथ बहस आदी से बचें और धहरी बनाए रखें हर परिस्तिति में अपना विश्वास डगमगाने ना दें परिवार के सदस्य आपको जरूर सही योग करेंगे संतान पक्षिक किसे यह वर्स आपके लिए बहतरीन परिणामों का रहेगा आपकी इंकम में व्रद्धी होगी तो वहें पैत्रक्संपत्ति का लाब भी आपको मिलने के योग हैं अतिरिक त्राई में भी व्रिदिक के योग हैं इस वर्स आपकी आर्थिकिसिति पहले के मुकाबले बहतर जिस वज़े से आप इस वर्स से धन संजय करने में भी सफल रहेंगे लेकिन आपको इस बात का भी खास ख्याल रखना होगा कि आप अपने बेकार के खर्चों को कम करें कोशिश करें कि अपनी आमदनी और खर्चों में आप उचित तालमेल बना सकें कुल मिलाकर यह वर्स आपकी आमदनी के मामले में बहतर है अब बात करते हैं अलस हिनाम वाले लोगों के स्वास्त के बारे में राशिपल अनस्वार स्वास्त के लिहास से इस साल बहतरी रहने की उमीद है इस वर्स आपका मान से एक स्वास्त बहतर रहेगा exercise वो योग को आप इस वर्स अपने जीवन का हिस्सा बना सकते हैं आपके स्वास्ते में इस दौरान सकारात्मक बदलावाएंगे कुछ जातक जिम भी जॉइन कर सकते हैं वैसे तो कुल मिलाकर स्वास्ते के लिहाज से साल अच्छा है अगर आपको हमारे दौरा दी गई ये सबी जानकारियां पसंद आई हो तो आप उप्चार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना ना भूले